हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के समय में बात करने वाले हैं brand new Yamaha MT-15 के complete down payment and finance के बारे में। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, ये जो बाइक का फाइनेंस मैं आपको बताने वाला हूँ MT-15 का, ध्यान रखिए दोस्तों ये जो है ना, ये मतलब टॉप मॉडल नहीं है, ठीक है। ये जो है दोस्तों टॉप मॉडल ना होकर ये आपको बेस मॉडल देखने को मिलती है। इसका प्राइस थोड़ा सा कम है। कारण ये है कि इस वाली मॉडल में दोस्तों आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलता एंड साथ में दोस्तों आपको बता दूं इस वाली मॉडल में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के बाद बाइक में आपको एलईडी इंडिकेटर नहीं मिलते, इसलिए दोस्तों इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा कम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं फाइनेंस के बारे में। दोस्तों फाइनेंस कराने के लिए सबसे पहले आपको बता दूं आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। जी आधार कार्ड अब आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। पैन कार्ड के बाद दोस्तों आप कुछ, आपको कुछ फ़ोटोज़ देनी पड़ेगी। उसके बाद हमें सिक्स मंथ की बैंक पासबुक की फ़ोटोकॉपी देनी पड़ती है। ध्यान रखिए वो वाली फ़ोटोकॉपी लगती है जिसमें आपकी सैलरी आती है, ठीक है। बार बार कह रहा हूँ, जिसमें आपकी सैलरी आती है वो वाली फ़ोटोकॉपी लगती है। उसके बाद कुछ फ़ोटोज़ एंड कुछ साइन के बाद आप इस बाइक को अपनी बना सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्राइस के प्राइस के बारे में। दोस्तों ये वाली जो MT-15 है, एक्स रूम प्राइस आती है वन लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड, एक लाख सड़सठ हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। यानी कि दोस्तों आप जो MT-15 normal model आती है उससे अगर आप कंपेयर करते हैं तो इसकी जो प्राइस है फाइव थाउजेंड रुपीज़ कम है। और मेरे हिसाब से फाइव थाउजेंड रुपीज़ काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है, फाइव थाउजेंड रुपीज़ कम नहीं होता, ठीक है। तो पाँच हज़ार रुपये जो इसका प्राइस जो है दोस्तों कम है, ठीक है। अब दोस्तों पाँच हज़ार रुपये इसका प्राइस कम है। बात करें ऑन रोड प्राइस के बारे में, ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग दो लाख दो हज़ार रुपये। जी हाँ, दो लाख दो हज़ार रुपये के आसपास की बाइक आपको हमारे यहाँ ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। अब आप लोगों के यहाँ दोस्तों इसका क्या प्राइस है अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। सो आज के इस वीडियो में दोस्तों हमारा जो डाउन पेमेंट अमाउंट है वो है दोस्तों फिफ्टी टू थाउजेंड। जी हाँ, बावन हज़ार रुपये हमारा डाउन पेमेंट अमाउंट है। अब आपका बचा हुआ अमाउंट कितना दोस्तों, वो है ओनली वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, एक लाख पचास हज़ार हमारा बचा हुआ अमाउंट है। अब दोस्तों आपको बता दूं इसमें हम प्लस करेंगे प्रोसेसिंग फीस। प्रोसेसिंग फीस कितना होगा, कम से कम दस हज़ार रुपये के आसपास का। सो दस हज़ार रुपये इसमें प्रोसेसिंग फीस प्लस करेंगे तो इसका टोटल अमाउंट हो जाएगा एक लाख साठ हज़ार रुपये। एक लाख साठ हज़ार हमारा टोटल अमाउंट है। अब निकालेंगे हम इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। देखिए जब भी हम बाइक फाइनेंस करा रहे हैं तो भैया कोई भी कंपनी हमें फ्री में करके नहीं देती। ऑब्वियसली बात है वो हमसे पैसे कमा रही है, उसके बाद वो हमें फाइनेंस करके देगी, तो हमें एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है ब्याज यानी कि इंटरेस्ट। अब दोस्तों इंटरेस्ट कितना लगेगा वो डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर पर और आपकी सैलरी स्लिप पे, ठीक है। आज के इस वीडियो में हमने दस परसेंट लिया हुआ है, तो एक लाख साठ हज़ार का जब आप दस परसेंट के हिसाब से एक साल का इंटरेस्ट निकालेंगे तो आपका आएगा सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ यानी कि सोलह हज़ार रुपये।
अब मान लीजिए आप बाइक को एक साल के लिए फाइनेंस करा रहे हैं तो एक साल के लिए दोस्तों ठीक है, अब एक लाख साठ हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप सोलह हज़ार रुपये जो है प्लस कर देंगे तो आपका जो टोटल अमाउंट आएगा वो आएगा एक लाख छिहत्तर हज़ार रुपये। अब एक लाख छिहत्तर हज़ार को आप ट्वेल्व यानी कि बारह से डिवाइड करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है एक साल में बारह महीने होते हैं, तो आपकी जो Monthly EMI आएगी वो आएगी दोस्तों चौदह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये के आसपास की। मान लीजिए बाइक को दो साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो दो साल के लिए आपको सबसे पहले दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। दो साल का इंटरेस्ट निकालने के लिए सोलह हज़ार आपके एक साल का इंटरेस्ट है, सोलह हज़ार इंटू टू करेंगे तो थर्टी टू थाउजेंड, बत्तीस हज़ार रुपये आपके दो साल का इंटरेस्ट आएगा। एक लाख साठ हज़ार में बत्तीस हज़ार रुपये को प्लस कर दीजिए, टोटल अमाउंट आ जाएगा one lakh ninety two thousand, एक लाख बयानवे हज़ार रुपये। एक लाख बयानवे हज़ार को आप ट्वेंटी सिक्स यानी कि चौबीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं, आपकी Monthly EMI आएगी एट थाउजेंड रुपीज़ के आसपास की। मान लीजिए बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो तीन साल के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको तीन साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। सोलह हज़ार रुपये आपके एक साल का इंटरेस्ट है, सोलह हज़ार इंटू थ्री करेंगे तो फोर्टी एट थाउजेंड, अड़तालीस हज़ार रुपये आपकी तीन साल का इंटरेस्ट आएगा। एक लाख साठ हज़ार में अड़तालीस हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपका जो टोटल अमाउंट आएगा वो आएगा दोस्तों लगभग दो लाख आठ हज़ार रुपये। अब दो लाख आठ हज़ार को आप थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं, तो आपकी जो Monthly EMI आएगी वो आएगी पाँच हज़ार सात सौ सत्तर रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी तीन सालों तक। सो ये तो दोस्तों brand new MT15 का complete down payment and finance video. I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।